हेलो फ्रेंट्स आपका स्वागत है हमारे चायल एवरीडे निव में दोस्तो आरार भी एलपी टेक्निशन और जूनियर इंजिनियर के छात्रों की चार डिफ्रेंट जोन से जौनिंग की बात करें तो 9 जुलाई से इनकी जौनिंग स्टार्ट हो रही है और नौर्धान रेलवे की तरफ से दोस्तों कई छात्र ऐसे हैं जिनके अभी इमेल एड्रेस पर जौनिंग लेटर डिस्पैच किये गए हैं तो आईए एक एक करके सारे ओफिशल अपडेट को सकते हैं इससे पहले जो लोग चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब करके बेल बेटन दवा दिजागा रेलवे भरती की पलपल की अपडेट के लिए तो फ्रेंस फर्स्ट अपडेट है कंडिडेट्स की निव डिविजन अलॉट्मेंट की तो फाइनली इस्ट सेंटर रेलवे दिविजन अलॉट्मेंट कर दिए गए हैं तो यहां से सारे कंडिडेट यहां पर आपका मेंशन है रॉल नंबर कंडिडेट के यहां पर दिए गए है नेम कंडिडेट के फादर्स नेम इसके बाद किमूणिटी कौन सा है वो आपका मेंशन है और अलॉट्ट किया गया है इसके बाद नेक्स्ट आप लोग एक candidate का selection यहां से भी हो चुका है दानापूर डिविजन ही मिला है इसके बाद देखिए धनवाट डिविजन जिनको अलोट गुआ है friends उनका यहां पर मेंशन है अलोट्मेंट ऑफ 21 candidates for the post of J.E. Carriage and Wagon Mechanical Power Diesel Electrical Mechanical धनवाट डिविजन इन रर्वी रांची तो सिर्फ रर्वी रांची जिनका अलोट्मेंट यहां हुआ है देख सकते हो आप लोग सारे डीटेल्स मिला लिजेगा इसके बाद देखिए यह किस तक यहां से मेंशन है इसके स्रगत यहां पर दोस्तों पैनल पर राखे गए थे तो देखिए यहां पर टोटल 11 candidate है जिनका अलोट्मेंट हुआ है इसके बाद J.E. Mechanical का एक candidate यहां पर भी है इसके बाद list of J.E. Electrical Mechanical यहां पर दो candidate है नेक्स्ट बात करें तो देखिए allotment of 17 candidates for the post of SRA post के लिए है स्वनपूर डिविजन दिये गया है कहां से J.E. Mechanical वाले इसके बाद allotment of 41 candidates for the post of SRA post है कहां कहां से तो R.R.B. मुझफर पूर और R.R.B. राची तो दो जगा के candidate है और यहां पर इनको समस्ति पूर डिविजन एलोट किया गया है तो यहां से देख लिए टोटल 41 candidates है जिनको यहां पर समस्ति पूर डिविजन भी एलोट किया गया है तो दोस्तो लाइटेस्ट में अभी कई J.E. वाले छात्र है अलग-अलग का टेगरिक है जिनको East Central Railway की तरफ से दोस्तो अभी लाइटेस्ट में ज्वाइनिंग के शिडूल जारी करवा दी गई है इसके बाद J.E. के भी छात्रों की शिडूल आ चुकी है देखे फ्रेंस ए अपडेट आप लोगों ने पहले भी देखा होगा कि साहयक लोको पालेट के टोटल 235 candidates के जो पैनल आय थे उनकी सावित की किए अगस 2020 में ही ज्वाइनिंग लेटर भेज़े जाएंगे इसके बाद टेक्निशन सिग्नल और मेकेनिकल की बात करें तो बामन कैंडेट थे जिनका सितंबर में होने वाला है ज्वाइनिंग और साहयक लोको पालेट के 341 candidates है जिनको यहां पे धनवार है 9-7-2020 को इनको ज्वाइनिंग के लिए बुलाए गया है तो फ्रेंड्स कोवीड-19 के कारण जो आपके डेट पहले कैंसल कर दिये गये थे अभी दोस्तों रिजूम कर दिये गये हैं देखिए सेकेंड वाले जो गंडेट है टेक्निशन ग्रेट 3 सिगनल 18-22-20 को पैनल आ परिष टोक सारे डॉकमेंट बनवा हुए तो कोई प्रॉब्लम नहीं वह सारे डॉकमेंट आपको लेके जाने हैं करें आगा दो दोस्तों अपडेट कर दिया गया है 15 साथ 2020 को इनको बुलाए गया है जॉइनिंग के लिए इसके बाद नेक्स्ट देखिए पांच नंबर वाले जेई टी आडी एंड टी आरेस पहले कोई डेट नहीं मेंशन थे फ्रेंज यानि नए डेट इनको दिये गया है तो 27 साथ 2020 को इनको जॉइनिंग के लिए बुलाए गया है जल्द से जल्द आपके जॉइनिंग लेटर यहां पर जारी करवा दिये जाएंगे इसके बाद टेक्निशन टी आडी ओ एची एंड एलपी वाले छात्रों की और नया पैनल की तो देखिए यह पैनल ओफ एलपी 235 नंबर आरारवी आरणसी यानि रांची रिसिप्ट फ्रॉम हाजिपूर इस ओफर लेटर हैज बिन इशूड ओन तेरा तीन दोहार बिस रिपोर्टिंग डेट बीस चार दोहार बीस एट र लेकिन जैसे ही ट्रेमिंग शिडूर आते हैं तो नया ट्रेमिंग रिज्वाल है उसकी के जानिंग होने वाली है तो अभ अभी सपक्तमबर या फिर अक्टूबर में मुल सम्सिप्र भी मensch dollars रहें हैं उर ить update का जो मिदेट आपर टेली कॉमुनिकसयन का इंका आप लोग द दिया गया है देखिए जो 9 कंडेट हैं इनका जारी हो चुका है सिगनल का भी जारी हो चुका है धनवार डिविजन से यहां पर शेडूल दोस्तों आ चुके हैं बाकि जो भी बचे हुए यहां फिर इस सेंटर रेलवे के और भी वहां सभी दोस्तों आपकी अपडेट आने लगेंगे क्योंकि यहां पर जो आपकरते हैं चलिए बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की टो फ्रेंस नेक्स्ट जो रिटेट उत्तर रेल्वे याँनि नौर्दर रेलवे के तरफ से आ रहा यह यहां पर कई चात्र हैं जिनके इमेल आड्रेस पर जोआनिंग भी भेजे अलवाज की चात्र हैं को ऑनर के आंतर कार्याले नाइट नई दिल यहां से देख सकते हो देखे यहां से नहीं आई है यहां से डिटेल्स के डेट के रेल्वे भरती बोट द्वर्ट डवारा चैनिजूनियर इंजिनियर ब्रीज एवं आकलन बेतन इतना आपका दियेगा है इसके बाद दोस्तों जो आपके ब्याली सो ग्रेट पे है और किस प्रकार से आपको यहाँ पे ट्रेनिंग के समय दिये जाएंगे इसके बाद कब जोईनिंग के लिए आपको अपने साथ सभी मूल दस्ता बेज पैंका डाधार काड़े सब सब कुछ लेकर आना है तथा समाजिक दूरी का भी से स्पालन करना है तो यहाँ पे तो वही नॉर्मली बोलेगा है मास्क आपको लगा के जाने हैं इसके बाद सानिटाइजर का यूज करने हैं और साथ में सोसल डिस्टेंसिंग भी पालन करने होंगे तो इस प्रकार से जोइनिंग अभी आई है बात कर लेते हैं कुछ डोक्मेंट्स की तो फर्स तो विडियो का डिस्कृप्शन बॉक्स आप लोग चेक कर लीजगा इसके बाद नीचे बात करें तो यहाँ से हसताचर करतने हैं धीनांक और प्लेएस यहां पे दे दने है इसके बाद चरीत्र प्रमान पत्र का पर्फर्मा दिया गया है तो character certificate आपको बनवाने होंगे तो यहां से दोस्तों इसका भी print out ले लिजेगा और कोई भी गया जटेट ओफिसर से आप लोग इसको बनवा लिजेगा हस्ताचर, designation, place और date आजाएगा इसके बाद कार्याले का म magistrate से या फिर district magistrate से या फिर sub divisional magistrate से किसी से भी access signature करवा लेने हैं उनका attestation यहां पर ले लेने हैं तो यह जो खाली सताने यहां पर attestation ले लिजेगा मुहर इस तरह से आजाएगा उनके signature आजाएगे तो यह भी आपका बन जाएगा अब next document है friends agreement bond का या फिर service bond का तो देख कोट से बनेंगे friends कोई भी civil court district court में चले जाएगा कोई भी वकीलिया फिर lawyer से आपको मिलने हैं सारा कुछ टाइप कर वाले हैं उस पर extra जो लिखा हुआ है इसके लिए आप लोग white page का यूज कर सकते हो इसके बाद नीचे आपको signature करने होते हैं तो जैसे देखिए सबसे पह कोई अधर employee होंगे जो की witness बन सकते हैं या कोई भी grade पे में वाले हो सकते हैं तो witness का signature उनका नाम designation employment नंबर नहीं है तो नहीं है इसके बाद office जिस office में काम करते हैं उसी तरह से second जो witness रहेंगे उनके signature name designation employment नंबर office shop इस प्रकार से दोस्तों ये सारे updates काई जोन की तरब से आप लोग पूर लीजगा चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैसे ही और update आते हैं आप confirmation मिल जाएगी